आज का दिन बहुत खास है। आज कारगिल विजय दिवस है। 21 साल पहले आज के ही दिन कारगिल के युद्ध में हमारी सेना ने भारत की जीत का जंडा फैराया था। साथियों कारगिल का युद्ध जिन परिस्तित्यों में हुआ था वो भारत कभी नहीं भूल सकता। पाकिस्तान ने बड़े-बड़े मन्सुवे पालकर भारत की भूमी हत्याने और अपने यहां चल रहे आंत्रिक कलह से द्यान भठकाने को लेकर दूसाहस किया था। भारत तब पाकिस्तान से अच्छे समंदों के लिए प्रयास रत था। लेकिन कहां जाता है ना बैरू अकारन सब काहूं सोग जो करहित अनहित ताहूं सोग यानि दुस्ठ का स्वभाव ही होता है हर किसी से बिना वजह दुश्मनी करना। ऐसे स्वभाव के लोग जो हीत करता है उसका भी नुक्सान ही सोचते हैं। इसलिए भारत की मित्रता के जवाब में पाकिस्तान द्वारा पीट में छुरा धौपने की कोशिश हुई थी। लेकिन उसके बाद भारत की वीज सेना ने जो पराकरम दिखाया। भारत ने अपनी जो ताकत दिखाई उसे पूरी दुनिया ने देखा। आप कलपना कर सकते हैं। उँचे पाड़ों पर बैठा हुआ दुश्मन और नीचे से लड़ रही हमारी सेना ये हमारे वीर जवान। लेकिन जीत पाड़ की उचाई की नहीं भारत की सेनाओं के उँचे होंसले और सच्ची विर्ता की हुई। साथियों उच समय मुझे भी करगिल जाने और हमारे जवानों की वीरता के दर्शन का सोभागे मिला। वो दिन मेरे जीवन के सबसे अनमोल ख्षणों में से एक है। मैं देख रहा हूं कि आज देश भर में लोग करगिल विजे को याद कर रहे हैं। सोचल मिडिया पर एक हैश्टेग करेज इन करगिल के साथ लोग अपने वीरों को नमन कर रहे हैं। जो शहीद हुए हैं उन्हें सरद्धांजली दे रहे हैं। मैं आज सभी देशवासियों की तरफ से हमारे इन वीर जवानों के साथ साथ उन वीर माताओं को भी नमन करता हूं। जिन्होंने माभारती के सच्चे सपुतों को जन्म दिया। मेरा देश के नवजवानों से आगरह है कि आज दिन भर कारगिल विजे से जुड़े हमारे जाबाजों की कहानियां वीर माताओं के त्याग के बारे में एक दूसरे को बताएं, शेयर करें। मैं साथ हुआ आपसे एक आगरह करता हूँ आज। एक वेबसाइट है www.galantryawards.gov.in आप उसको जरूर विजिट करें वहाँ आपको हमारे वीर पराक्रम योद्धाओं के बारे में उनके पराक्रम के बारे में बहुत सारी जानकारिया प्राप्त होगी। और वो जानकारिया जब आप अपने साथियों के साथ चर्चा करेंगे उनके लिए भी प्रेणा का कारण बनेगी। आप जरूर इस वेबसाइट को विजिट कीजिए और मैं तो कहूंगा बार-बार कीजिए। साथियों कारगिल यूद्ध के समय अटल जी ने लाल के लिए से जो कहा था वो आज भी हम सभी के लिए बहुत प्रासंगीक है। अटल जी ने तब देश को गांधी जी के एक मंत्र की याद दिलाई थी। बात्मा गांधी का मंत्र था कि यदि किसी को कभी कोई दुविदा हो कि उसे क्या करना क्या न करना तो उसे भारत के सबसे गरीब और असहाय व्यक्ति के बारे में सोचना चाहिए। उसे ये सोचना चाहिए कि जो वो करने जा रहा है उससे उस व्यक्ति की भलाई होगी या नहीं होगी। गांधी जी के इस विचार से आगे बढ़कर अटल जी ने कहा था कि करगिल युद्ध ने हमें एक दूसरा मंत्र दिया है। ये मंत्र था कोई महत्वपूर्ण निर्ने लेने से पहले हम ये सोचें कि क्या हमारा ये कदम उस सैनिक के सम्मान के अनुरूप है जिसने उन दुर्गम पाहडियों में अपने प्राणों की आहूति दी थी। आईए अटल जी की आवाज में ही उनकी इस भावना को हम सुने, समझे और समय की मांग है कि उसे स्विकार करें। हम सभी को याद है कि गांदी जी ने हमें एक मंत्र दिया था, उन्होंने कहा था कि जी कोई जिविधा हो, कि तुमें क्या करना है, तो तुम भारत के उस सबसे असहाई व्यक्त के बारे में सोचो, और स्वेम से पूछो, कि क्या तुम जो करने जा रहे हो, उस से उस वक्ती की भलाई होगी, कारगल ने हमें दूसरा मंत्र दिया है, कोई महत्वपूर्ण रिल्वे लेने से पहले हम ये सोचें, कि क्या हमारा ये कदम उस सैनिक के सम्मान के अनुरूप है, जिसने उन दुर्गम पहाड़ियों में अपने प्राणों की आहुती दी थी, साथियों, युद्ध की परिस्थिती में हम जो बात कहते हैं, करते हैं, उसका सीमा पर डटे सैनिक के मनोबल पर, उसके परिवार के मनोबल पर बहुत गहरा असर पड़ता है, ये बात हमें कभी भूलनी नहीं चाहिए, और इसलिए हमारा आचार, हमारा विहवार, हमारी व जहना चाहिए, कि हम जो कर रहे हैं, कह रहे हैं, उससे सैनिकों का मनोबल बढ़े, उनका सम्मान बढ़े, राष्ट्र सर्वोपरी का मंत्र लिए, एकता के सुत्र में बंदे देश्वासी, हमारे सैनिकों की ताकत को कई हजार गुना बढ़े,